Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज का जो लुक है ये है SARASWATI PUJA Part-2 look. और पार्ट टू में मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट, अ, स्किन ब्लू कलर की साड़ी पहनी है, साथ में इसमें ब्राउन कलर का ब्लाउज मैच किया हुआ है। और अब यहाँ पर मैं मेकअप लुक क्रिएट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं मॉइस्चराइजिंग क्रीम, साथ में इल्यूमिनेटिंग मेकअप बेस और उसके साथ अपना जो, अ, मेरा फाउंडेशन है ये फुल कवरेज देता है, ये मिक्स कर रही हूँ। तो इन सभी को मैं एक साथ मिक्स करके अपने फेस पर अप्लाई करूंगी। इन सभी को मिक्स करने के बाद बहुत एक अच्छा सा फाउंडेशन बन जाता है और उसको अप्लाई करने के बाद मुझे और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको अप्लाई कर लिया है और मुझे इसके अलावा मैंने यहाँ पर और कुछ अप्लाई नहीं किया है। अब यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ अपना कॉम्पैक्ट। तो वेट वाइप, अ, सॉरी स्पॉन्ज को मैंने वेट कर लिया है और अब मैं यहाँ पर इसको अप्लाई कर रही हूँ जिससे मेकअप लॉक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मेकअप लॉक हो जाता है और उसके बाद अच्छे तरीके से नेक और, अ, ईयर्स को मैं अपने कवर करूंगी बहुत अच्छे तरीके से, जिससे सारा जो मेकअप है एक जैसा लगे। अब यहाँ पर मैं अपनी आईब्राउज को सेट कर रही हूँ, ब्रश कर लिया है और अब यहाँ पर अपनी आईब्राउज को मैं शेप करूंगी। तो आईब्राउज को शेप करने के लिए मैं बहुत अच्छे तरीके से डार्क तरीके से ही करूंगी, जिससे एक बहुत अच्छा फिनिशिंग वाला लुक आए। ठीक है, और हमेशा अपनी आईब्राउज को ना ऊपर की तरफ कर्व शेप देकर ही करें, उससे बहुत अच्छा लुक आता है। और अब यहाँ पर मैं अप्लाई करूंगी अपना बनाना पाउडर। तो बनाना पाउडर, अ, आईज के नीचे साइड पर और चिन के साइड में मैं अप्लाई करती हूँ हमेशा, जिससे एक बहुत अच्छा फ्रेश लुक आता है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा लुक देता है ये। तो इसको अप्लाई करने के बाद मुझे मैक्सिमम और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है आई मेकअप करना स्टार्ट करूंगी मैं यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर कॉपर शेड लिया है और डार्क ग्रे शेड लिया है। ठीक है, इन दोनों को ही मैं मिक्स करके अपना आई शेडो बनाने वाली हूँ। इस तरीके से आई शेडो मैं अप्लाई कर रही हूँ जिस तरीके से आईज बहुत खूबसूरत लगे और आई शेडो बहुत सुंदर लगता है। इस तरीके से दोनों ही साइड से मैं अप्लाई करूंगी इसको और उसके बाद लास्ट में मैं यूज करूंगी इसमें डार्क ग्रे कलर। तो इसको मैं बिल्कुल कॉर्नर से अप्लाई करूंगी जिससे कि एक स्मोकी शेड देगा। तो इस तरीके से हमें इसे अप्लाई करना है, आप देख सकते हैं। स्मोकी शेड देने के लिए हमेशा अपने आई शेडो को इस तरीके से अप्लाई करें जिससे आपको स्मोकी शेड मिल जाएगा।
इस तरीके से आई शेडो अप्लाई करने से आईज बहुत खूबसूरत लगती हैं और बहुत सुंदर लगती हैं। तो स्मोकी आई शेड मेरा हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आज मैं अप्लाई नहीं करूंगी किसी भी तरह का कोई फेक लैशेस। मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ सीधे के सीधे आईलाइनर। ठीक है, आईलाइनर को मैं इस तरीके से अप्लाई कर रही हूँ जिससे कि एक विंग बनाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम मैं जब भी आईलाइनर अप्लाई करती हूँ तो विंग्स लेकर ही अप्लाई करती हूँ, जिससे कि आ, मेरा जो आईज का मेकअप है वो बहुत खूबसूरत लगे। ठीक है, अब यहाँ पर काजल अप्लाई करने से पहले मैं यहाँ पर दे रही हूँ जिस तरीके से मैंने अपना आई शेडो लगाया है डार्क कॉपर कलर और साथ में डार्क ग्रे कलर, दोनों को ही मैं मिक्स करके इसे अप्लाई कर रही हूँ। और जो मेरी वाटर लाइन है, वाटर लाइन पर मैं अप्लाई करूंगी अपना काजल। तो ये लुक दोनों ही यानी आई शेडो और मेरी काजल के जगह पर जो मैं अप्लाई किया है वो दोनों एक ही जैसा मेकअप लगेगा। तो आईज का मेकअप आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कंप्लीट हो चुका है। और अब यहाँ पर मैं अप्लाई करने वाली हूँ कॉपर शेड ही मैं अप्लाई करूंगी। कॉपर शेड को मैं थोड़ा सा अपने मेकअप फिक्सर को स्प्रे कर लूंगी ब्रश पर। जब भी मैं यूज़ करती हूँ किसी भी इस तरीके का कोई कोई भी प्रोडक्ट आई शेडो या ब्लशर के लिए, तो हमेशा मैं क्या करती हूँ उसको स्प्रे कर लेती हूँ अपने ब्रश पर मेकअप फिक्सर को, जिससे एक बहुत अच्छा शेड मिल जाए मुझे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर कॉन्टोरिंग भी कर रही हूँ साथ में, और अपना ब्लशर भी मैंने कॉपर शेड से ही अप्लाई कर लिया है। और बहुत अच्छे तरीके से इसको ब्लेंड करना है जिससे कि बहुत अच्छा लुक आ जाए। तो आप देख सकते हैं। अब मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लगा है कि मेरा जो ब्लशर है वो थोड़ा सा ज़्यादा मुझे लग रहा है, तो उसके लिए भी मेरे पास आइडिया है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। अब यहाँ पर मैं अपना हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। बहुत अच्छे तरीके से मैं अपना हाइलाइटर अप्लाई कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से हाईलाइट कर लिया है मैंने। और जो जो उठे हुए पॉइंट्स होते हैं, उभरे हुए पॉइंट्स होते हैं, उनको हम लोग क्या करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से हाईलाइट करते हैं। ठीक है ना। तो अब यहाँ पर मैंने क्या किया है, अपना जो बनाना पाउडर था मैंने उसको थोड़ा सा अप्लाई कर लिया, जिससे जो मेरा बहुत ज़्यादा लग रहा था ब्लशर वो थोड़ा सा नॉर्मल हो गया है। अब यहाँ पर लिपस्टिक अप्लाई करनी है, उससे पहले अपने मॉइस्चराइज कर चुकी हूँ अपने लिप्स को। तो अब यहाँ पर मैं लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ ब्राउन शेड की। तो ये नायका की लिपस्टिक है, नंबर है 18 और नाम है चाय। वैसे चाय लवर हैं हम इसीलिए <laughs> तो कलर भी चाय शेड ही मैंने चूज किया है। और अब मैं यहाँ पर इसको अप्लाई करी बहुत अच्छे तरीके से। बट यहाँ पर लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद भी ना मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं आया, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक चीज़ और की है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास डार्क येलो शेड था, ठीक है, मैंने आई शेडो पैलेट से लिया डार्क येलो शेड और उसको अपने लिप्स के मिडिल पार्ट पर अप्लाई किया, जिससे एक अलग सा लुक आया है लिपस्टिक का। लिपस्टिक का लुक थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो मुझे ये हैक बहुत अच्छा लगा है, आप लोग भी इसे अगर चाहे तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो इस तरीके से मैंने अप्लाई किया इसको ब्राउन शेड के साथ और लिपस्टिक का थोड़ा सा शेड जो है वो चेंज हो गया। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। मेकअप कंप्लीट हो चुका है, मेकअप फिक्स स्प्रे कर लिया है। अब लास्ट चीज है मेरे पास मस्कारा। तो मस्कारा ब्लैक की जगह पर मैं यहाँ पर रॉयल ब्लू शेड अप्लाई कर रही हूँ। तो डार्क ब्लू शेड है ये, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर इससे आने वाला है, कॉन्ट्रास्ट वाला कलर आ जाएगा मेकअप के साथ। तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। आप लोग अगर चाहें तो इस मस्कारा को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लुक देता है ये। तो इस तरीके से मैं दोनों ही आईज पर, दोनों ही लैशेस पर बहुत अच्छे तरीके से इसको अप्लाई करूंगी। और मस्कारा कंप्लीट होते ही मेरा मेकअप कंप्लीट हो चुका है। आपको मेरा मेकअप करने का तरीका कैसा लगा है, मेरा मेकअप कैसा लगा जरूर बताइएगा। और यहाँ पर मैं जो साड़ी पहन रही हूँ, ये साड़ी मैंने परचेज की थी फ्लिपकार्ट से। इसका लिंक मेरे पास नहीं है, सॉरी, इसलिए मैं आपको नहीं दे सकती। तो आप मुझे बताइए कि आपको मेरा ये सरस्वती पूजा पार्ट लुक 2 कैसा लगा है और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के और भी वीडियोस मैं आगे लेकर आने वाली हूँ, मेरे चैनल पर बने रहिएगा। अगर पसंद आया है तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Till then bye bye, take care, thanks for watching.